प्रेंड्स मैं बना रही हूं आलू देम की रिस्पी जो की बहुत ही टेस्टी है आईए देखते हैं कि मैं कैसे बना रही हूं आलू देम आलू को मैंने उबाल लिया है मैंने मेडियम साइज की आलू लिया है और उसको मैं 50% ही उबालूंगी और फॉक से इसमें इस तरीके स छेद बना दूँगी मैं कराही में थोड़ा सा डालूंगी तेल जब अच्छी तरीके से गरम हो जाए तब हम आलू को फ्राई कर लेंगे आप चाहें तो डी फ्राई भी कर सकते हैं पर थोड़ा सा तेल डालके में सुनहरा होने तक पका लूँगी तो आलू को जादा नहीं चलाना है बस थोड़ा सा चला के फिर एक साइट पक जाए तो हम दूसरी तरफ पलड देंगे और दूसरी तरफ भी सुनहरा हो जाए तो हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे तो देखिए आलू का कलाल चेंज हो गया है और उसी पेल में हम डाल देंगे खड़े गरब मसाले और जीरा तो जब तड़का पक जाए तो हम उसमें प्याज और मिर्ची डाल देंगे तड़का पक गया है और मैंने ले लिया है दो तमाटर पीस के उसको मैंने डाल दिया है डाल के अच्छी तरीके से चलाते हुए थोड़ी देर तक पकाइए तो देखिए टमाटर पक चुका है अब इसमें हम मसाले अट करेंगे मैंने डाल दिया हल्दी गरम मसाला लाल मिर्च पाउडर मसाले को भी डालेंगे और चलाते विए थोड़ी देर तक पकाएंगे तो देखिए मसाले का कलर भी चेंज हो गया है और तेल भी दिखाई देने लगा है फिर इसमें हम डाल देंगे पानी तो पानी हम तरी के हिसाब से डालेंगे और बहुत ही अची तरीके से चलाएंगे फिर नमाग डालेंगे और थोड़ा सा वेट करेंगे तरी उबलने का तो इसमें जो ये खड़े गरा मसाले तेज पत्ते वगरा हैं इसको हम निकाल देंगे तो जब ग्रेवी पक जाए तब हम इसमें आलू एड़ करेंगे सारे आलू डाल देंगे तो एक बार चला लेंगे फिर ढखके दो मिनट तक पकाएंगे तो फ्रेंट्स दो मिनट के अंदर ही हमको एक आग बार ऐसे खोल के चला लेना है क्योंकि तरी हमारी गाड़ी रहेगी तो नीचे पकड़ने का भी डर रहता है तो सबजी हमारी पक के रेडी हो गई है देखिए इसकी ग्रेवी कितनी ही ठीक है गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया मैं उपर से धनिया डाल दूँगी सबजी मारी परफेक्ट कूक हो चुकी है अभी हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे तो सर्व मैंने प्लेट में किया है फ्रेंट्स इसे रोटी पूरी चावल किसी भी डिस के साथ खाया जाता है ये बहुत ही टेस्टी लगता है इसे हम वैसे कचालू के तार पे भी खा सकते हैं बस उपर से थोड़ा सा कटा हुआ प्याज और नमकीन डाल दे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंट्स आपको हमारी एडिस कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताए और हमारे वीडियो को लाइक करे सस्क्राइब करे थैंक यू